नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए आज आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूँ बहुत ही अच्छी न्यूज़ आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि देखिए उत्तराखंड में निकली हैं आपकी दो सौ बासठ पदों के सापेक्ष वैकेंसियाँ। तो देखिए लगभग दो सौ बासठ पद हैं यहाँ पे, और ये जो पद है ये इसकी जो नियुक्तियाँ कर रहा है वो कर रहा है आपका A V S M security and outsourcing service private limited, ठीक है। तो देखिए यहीं पे ये आउटसोर्सिंग के माध्यम से यही जो फर्म है यही नियुक्तियाँ करती है। तो देखिए लगभग दो सौ बासठ पद हैं यहाँ पे, जिसमें आपका डॉक्टर हो गया, Pharmacist हो गया, चतुर्थ श्रेणी हो गया, उसके बाद ड्राइवर हो गया और आपका Kanisht sahayak हो गया। बहुत सारे पद ऐसे हैं जो कि आपके, अगर मैं उसकी योग्यता की बात करूँ, यदि आपकी योग्यता टेंथ या एट्थ पास है, उसके बाद आपकी हायर एजुकेशन आपकी एम बी बी एस है या फिर कोई डिप्लोमा है, जैसे Pharmacist के लिए आपका डी फार्मा हो गया, तो ये सारी चीज़ों के लिए आपके यहाँ पे पोस्ट आई हुई हैं। तो देखिए आप हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर करूंगा कि कितने पद कहाँ पे हैं और आपको कितने कहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है, कहाँ पे आपको फिलअप करना चाहिए, क्या आप एक डिस्ट्रिक्ट से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट पे अप्लाई कर सकते हो या नहीं। ऐसी आपके बहुत सारे जो उलझन वाले सवाल होते हैं उन सभी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखिए आप हमारे इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसका बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। यदि आप उत्तराखंड की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पे भी हमारे यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट बना है, वो आप देख सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट कर, ना करते हुए देखिए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं A V S M security and outsourcing service private limited के बारे में। तो देखिए अगर हम उधम सिंह नगर ज़िले की बात करें तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आपका यहाँ पे जिला उधम सिंह नगर में मिशन निदेशक राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तराखंड देहरादून के अंतर्गत 1 जुलाई 2020 से 28 फरवरी 2021 तक के लिए outsourcing company A V S M security and outsourcing private limited को कार्यालय मुख्य चिकित्सा अधिकारी उधम सिंह नगर में मानव संसाधन की तैनाती का आदेश दिया है। जिसमें से देखिए ये जो आपका जुलाई से लेकर फरवरी थी, फरवरी लगभग सात आठ महीने का जो टाइम पीरियड इन्होंने दिया हुआ है, तो देखिए इस टाइम पीरियड से घबराने की कोई बात नहीं है, ये आगे भी लगभग बढ़ता ही जाता है। यहाँ पे टोटली इसकी जो प्रोसेस है उसको, इनकी जो सर्विस प्रोसेस है उसको वहाँ पे एंड नहीं करते हैं, बढ़ता जाता है। तो देखिए जैसे कि आपको पता ही है कोविड नाइन्टीन के चलते हुए काफ़ी बेरोजगारी आ चुकी है, तो एक अच्छा माध्यम है इसके तरीके से, तो आप सभी लोग इसको अप्लाई ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर है जिसमें आपका M B B S, M O and L M O मांगा गया है, जिसमें टोटल वैकेंसीज की बात करूँ तो टोटल वैकेंसीज है इसमें उन्नीस, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका स्पेशलिस्ट डॉक्टर की वैकेंसीज भी आई हैं, जिसमें आपका M B B S degree and diploma मांगा है, इसमें आपके टोटल पोस्ट सिक्सटी सेवन पोस्ट आई हुई है, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका Pharmacist की आई है यहाँ पे वैकेंसीज, जहाँ पे सात वैकेंसीज हैं, ठीक है। देखिए Pharmacist की जो वैकेंसीज हैं इसमें जो आपका टर्म एंड कंडीशन या जो आपका क्राइटेरिया मांगा जाता है, जैसे कि आपको डी फार्मा होना चाहिए, उसके साथ साथ आपको वहाँ पे रजिस्टर्ड होना चाहिए आपका फार्मा काउंसिल पे। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, तो ये सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। उसी के साथ साथ देखिए आपके पास स्टाफ नर्स की हैं जिसमें टोटल पोस्ट हैं 32 पोस्ट हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आपका यहाँ पे लेबोरेटरी टेक्नीशियन की है यहाँ पे, जिसमें टोटल पोस्टें छः पोस्टें रखी गई हैं। उसके बाद अगर बात करें ईसीजी की, तो देखिए ईसीजी की भी यहाँ पे ईसीजी टेक्नीशियन की भी यहाँ पे दो पोस्टें रखी गई हैं। यदि बात करी जाए ड्राइवर की, देखिए ड्राइवर की ग्यारह पोस्ट रखी है। देखिए ग्यारह पोस्ट यहाँ पर आपको टेक्निकल हैंड आपके पास लाइसेंस होना चाहिए और आपको अनुभव होना चाहिए, और उसी के साथ साथ आपको लगभग मिनिमम जो क्वालिफिकेशन टेंथ पास जरूर होना चाहिए, तो आप इसको फिलअप कर सकते हैं। वार्ड बॉय, देखिए वार्ड बॉय की भी अच्छी वैकेंसीज है, फोर्टी फाइव वैकेंसीज हैं। तो देखिए यहाँ पे इतनी वैकेंसीज ये रखी गई हैं। उसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि आवश्यकता है अभ्यर्थी अपनी बायोडाटा, सारे दस्तावेजों को अनुभव प्रमाण पत्र की पत्र दी गई ईमेल एड्रेस, देखिए ईमेल एड्रेस ये दिया हुआ है, आपको इस पर ईमेल करना है। देखिए आपको करना क्या है, मैं आपको ये चीज़ मैं आपको लास्ट में बताऊँगा, क्योंकि ये तो था आपका उधम सिंह नगर के लिए। अभी मैं बागेश्वर जनपद के बारे में भी बताऊंगा और उसी के साथ साथ नैनीताल जनपद के भी बारे में बताऊंगा। तो टोटल लगभग दो सौ बासठ यहाँ पे वैकेंसीज हैं तीन डिस्ट्रिक्टों में, ठीक है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी, तीन डिस्ट्रिक्टों को मिला के दो सौ बासठ वैकेंसी। तो मैं सारी जो जानकारी है वो लास्ट टाइम पे आपको बता दूंगा कि आपको कैसा अपना जो फॉर्म है वो फिलअप करना है, ठीक है। तो देखिए उसके बाद ये बायोडाटा ईमेल करके अगर आपको और जानकारी प्राप्त करनी है तो इसको आप ये नंबर दिए हुए हैं, इस पर आप कॉल अप कर सकते हैं। बाकी ये जो कॉल करने का टाइम रहेगा आपका 10 बजे से शाम को 6 बजे तक आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। बाकी अगर आप इसकी और डिटेल देखना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे W W W C M O U S Nagar dot com पर आप देख सकते हैं। बाकी बात करते हैं अगली वैकेंसीज़ की। तो देखिए जो आपकी जो अगली वैकेंसीज है ये है आपके बागेश्वर जनपद की। तो देखिए बागेश्वर जनपद में जो है आपका यहाँ पे यहाँ पे एक अदद उत्तराखंड शासन के शासनादेश संख्या, ये जो शासनादेश संख्या है इसको आप देख लीजिएगा। यहाँ पे लिखा है कि दिनांक 24 मार्च 2011 तथा महानिदेशक चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण उत्तराखंड देहरादून के पत्र संख्या ये जो दे रखे हैं, इसमें यहाँ पे ये है आपकी चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अंतर्गत नियमित आउटसोर्सिंग रिक्त पदों के सापेक्ष संविदा पर 28 फरवरी 2021 तक आउटसोर्सिंग के माध्यम से यहाँ पे फर्म का चयन किया गया और आपको यहाँ पे वैकेंसीज बताई गई है। देखिए सेम फर्म है यहाँ पर भी A V S M security and outsourcing service private limited यही है। उसके बाद यहाँ पे भी ईमेल एड्रेस सेम ही है, ठीक है। तो इसमें भी देखिए आपका जो ये बागेश्वर जनपद है, यहाँ पे भी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि वर्तमान में जनपद बागेश्वर में चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत निम्नलिखित पद रिक्त हैं जिनमें नियुक्ति हेतु सर्विस प्रोवाइडर की अधियाचना भेजा जा रहा है। सबसे पहले यहाँ पे है आपका Pharmacist की, Pharmacist की भी यहाँ पे सात वैकेंसीज खाली हैं। चतुर्थ श्रेणी की यहाँ पे देखिए चौदह वैकेंसीज खाली हैं और आपका यहाँ पे पर्यावरण मित्र स्वच्छक है, इसमें आपकी चौदह वैकेंसीज खाली हैं। अगर टोटल वैकेंसीज की बात करूँ तो टोटल पैंतीस वैकेंसीज यहाँ पे बागेश्वर पे आपको मिल रही हैं, ठीक है। पैंतीस यहाँ पे हैं, वैसे उधम सिंह नगर पे हैं और वैसे आपको नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में लाऊंगा बताऊंगा, तो आप इनको ऐड कर सकते हैं। लगभग दो सौ बासठ यहाँ पे वैकेंसीज हैं। उसके बाद देखिए अथवा सूचित किया जाता है कि जनपद बागेश्वर के उपरोक्त रिक्त पदों पर आवेदन करने इच्छुक अभ्यर्थी का उपरोक्त फर्म के पते पर आवेदन करना होगा। संबंधित पदों हेतु वेतन शर्तें उपरोक्त फर्म नियमानुसार होंगी, ठीक है, ये उनके नियमानुसार होंगे। अब मैं बता देता हूँ आपको फॉर्म कैसे भरना है। देखिए, आप जिस भी पद के सापेक्ष अगर आवेदन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको आगे से जो बनाना है वो आपको आवेदन पत्र का प्रारूप बनाना है, जिसमें सबसे ऊपर लिखा होगा आपका आवेदन पत्र, यहाँ पे नाम, फिर पिता का नाम, जैसा आवेदन पत्र का प्रारूप होता है, आपकी जन्मतिथि, आपका स्थायी पता, पत्राचार का पता। उसके बाद आप उसके जस्ट नीचे ही जब इतना सब कुछ कर लेंगे, उसके जस्ट नीचे ही आप यहाँ पे एक कॉलम बनाएंगे जहाँ पे आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिखेंगे, जैसे कि आपका इंटर कब हुआ, वर्ष क्या था, श्रेणी क्या थी और किस बोर्ड के द्वारा किया गया, ये सारी चीज़ें बता के यहाँ पे आप नोट, नोट लगाएंगे कि उपरोक्त में दी गई जो जानकारी है वो मेरे द्वारा सत्य है, अगर गलत पाई जाती है तो आप हमारा जो फॉर्म है वो निरस्त कर सकते हैं। और लास्ट में आपका यहाँ पे सिग्नेचर आ जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको ये फॉर्मेट लगाना पड़ेगा। उसके बाद देखिए आपको अपना जो भी, जैसे कि आप लेट बी सपोज आप अगर Kanisht sahayak के लिए वैकेंसीज करते हैं तो जैसे कि आप आवेदन पत्र का प्रारूप मैंने बता दिया है, आवेदन पत्र करके लिखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे आपका आवेदन, आवेदित पद का नाम, यानी कि आप किस पद के लिए आवेदन करें, फिर नाम, पिता का नाम, ये सारी चीज़ें मैंने बता दिया है। उसके बाद इस, इस फॉर्म फॉर्मेट के बाद आप अपना ट्वेल्थ का आप और टेंथ का मार्कशीट और आप अपना उसमें जो हाई स्कूल का प्रमाण पत्र होता है और अंक तालिका होती है वो सारे आप अपलोड कर लीजिएगा, ठीक है। फ़ोटो का इसमें आप कर सकते हैं फ़ोटो क्लिक। देखिए सबसे पहले ये फॉर्मेट तो आपको बनाना पड़ेगा आवेदन पत्र का प्रारूप। उसके बाद आप फ़ोटो क्लिक करके आप इसको जैसे कि यहाँ पे जैसे मैं Kanisht sahayak का बताई, उसमें आप ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट और अंक तालिका लगाएंगे। उसके साथ साथ अगर आपको कोई अनुभव प्रमाण पत्र है किसी ऑफिस में टाइपिंग का, कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है, तो उसकी भी फ़ोटो आप क्लिक करके उसको आप pdf फॉर्म में कन्वर्ट करके कैम स्कैनर नाम के ऐप्स के द्वारा उसको कन्वर्ट करके आप इस पे देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी है, उस पर आप मेल कर सकते हैं। मेल कर लीजिएगा आप। यहाँ पे ईमेल आईडी है आपके A V S M double five double five at the rate Gmail dot com पर आप इसको मेल कर सकते हैं। ऐसी जैसे कि इससे पहले मैंने उधम सिंह नगर के बारे में बताया, उसकी भी सेम प्रोसेस है। सबसे पहले आपको आवेदन पत्र का प्रारूप बनाना होगा, ठीक है। आवेदन पत्र का प्रारूप बनाने के पश्चात जैसे कि अगर लेट भी सपोज जैसे पीछे उसमें Pharmacist की वैकेंसी थी तो यहाँ पर आवेदित पद है आपका, वहाँ पे आ जाएगा आपका Pharmacist, फिर नाम, पिता का नाम ये, और उसके बाद आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, उसी के बाद आपके जो उससे संबंधित डॉक्यूमेंट हैं, जैसे कि Pharmacist के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कार्ड जो है वो भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। उसी के साथ साथ आपको इंटरमीडिएट की और आपके हाई स्कूल की अंक तालिका, उसी के साथ साथ अगर आपने अनुभव प्रमाण पत्र लिया है कहीं से तो वो भी अपलोड करना ज़रूरी है। उसको भी आप pdf फॉर्मेट में कन्वर्ट करके आप ईमेल पे भेज सकते हैं A V S M double five double five at the rate Gmail dot com पर, ठीक है। तो, तो ये तो थी यहाँ की प्रोसेस। बाकी इससे भी ज़्यादा अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पे फ़ोन नंबर्स दिए गए हैं फर्म के, तो आप इस फर्म पे आप कॉल अप कर सकते हैं। उसके बाद बता देता हूँ आपको, एक यहाँ पे वैकेंसीज निकली हुई थी आपकी यहाँ पे समा कार्यालय जिला समाज कल्याण अधिकारी नैनीताल में, ठीक है। ये वैकेंसी निकली हुई थी, ये वैकेंसीज कल ही निकल गई थी, इसलिए नहीं बताया था। इसमें टोटल मात्र दो ही वैकेंसीज थी, तो मैंने सोचा इसको किसी में ऐड करके मैं बता दूंगा। तो देखिए इसमें यहाँ पे लिखा है कि राजकीय दिव्यांग कर्मशाला हल्द्वानी नैनीताल में शारीरिक रूप से असक्षम दिव्यांगजनों को कंप्यूटर प्रशिक्षण दिए जाने हेतु नियत मानदेय पर एक वर्ष हेतु निम्नलिखित पदों पर नियुक्ति की जानी। ये भी एक वर्ष में नियुक्ति की जानी है, लेकिन इसमें का प्रोसेस अलग है, ये मैं बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले कंप्यूटर प्रशिक्षक हैं, इसमें एक पद मांगा गया है जिसकी शैक्षिक योग्यता आपका एन टी सी इन कोपा का डिप्लोमा एंड डिग्री धारक होना चाहिए। दूसरा आपका देखिए कार्यशाला परि, परिचय का, तो इसमें एक वैकेंसी है जिसमें आपका इंटरमीडिएट और बेसिक कंप्यूटर ज्ञान की आवश्यकता होगी। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए आपका सरकारी अर्ध सरकारी संस्थानों में प्रशिक्षण देने का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थियों को चयन वरीयता प्रदान की जाएगी अथवा ऐसे अभ्यर्थी अपना आवेदन पत्र समस्त शैक्षिक तथा अनुभव प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित प्रति के साथ 30 जून 2020 को, देखिए याद रखिएगा 30 जून 2020 तक कार्यालय जिला समाज कल्याण अधिकारी विकास भवन भीमताल, जो आपका डिस्ट्रिक्ट नैनीताल में पड़ता है, ये राजकीय दिव्यांग कर्मशाला जज फार्म हल्द्वानी नैनीताल में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। देखिए या तो आप यहाँ पे भीमताल विकास भवन पर भेज सकते हैं, या फिर अगर आप हल्द्वानी आपका पास पड़ता है तो आप हल्द्वानी के यहाँ पे कर्मशाला जज फार्म हल्द्वानी नैनीताल पर वहाँ पे आप जमा कर सकते हैं। उसके बाद बोला कि देखिए 30 तारीख के बाद विलंब जो आवेदन पत्र होंगे उस पर विचार नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपके समक्ष मैं आपके सामने तीन वैकेंसीज लेकर आया था, जिसमें सबसे पहले थी आपकी उधम सिंह नगर में, उसके बाद थी बागेश्वर में, उसके बाद थी आपकी नैनीताल में। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं टोटल वैकेंसीज की बात करूँ तो आपकी मैंने बता दिया था दो सौ बासठ वैकेंसीज हैं। आप इन सभी वैकेंसीज को ऐड कर सकते हैं। बाकी अभी भी किसी भी वैकेंसीज में कोई भी कन्फ्यूजन होता है आप सभी लोगों को, तो आप वो कन्फ्यूजन मेरे से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक ही डिस्ट्रिक्ट से आवेदन कर सकते हैं, आप चाहें तो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट से भी आवेदन कर सकते हैं। तो ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को मेरे द्वारा समझाए गए सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। तो अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट जरूर करिएगा आपको इस यह वीडियो कैसे लगी। उसी के साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा। बाकी जल्द ही आप सभी लोगों के लिए टाइम की कमी की चलते अभी टेस्ट सीरीज़ जो है वो नहीं ला पा रहा हूँ। आने वाले एक दो दिनों में आपकी जो टेस्ट सीरीज़ चल रही थी और जो आपका सीरीज़ चल रही थी उत्तराखंड के नए क्वेश्चनों के, वो मैं जारी करूँगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं बाद की वीडियो पे। धन्यवाद।